है सरिस्का वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो स्थित है। सरिस्का वन्यजीव अभ्यारण्य आप सब जानते हैं, सरिस्का वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि आपके अलवर, हालांकि यहां पर जो है वो राज्य से संबंधित क्वेश्चन है तो राजस्थान। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी। लीजिए अगला, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन है आपके सामने, लीजिए पूछा जा रहा है राजस्थान का कौन सा भौगोलिक क्षेत्र हाड़ौती के पठार के रूप में जाना जाता है? यानी ऐसा कौन सा क्षेत्र है जिसे हाड़ौती का पठार भी आप कह सकते हैं, हाड़ौती का पठार कह सकते हैं आप, विंध्यन कंगार भूमि कह सकते हैं, मालवा का पठार कह सकते हैं, दक्कन का पठार कह सकते हैं, आप कह सकते हैं सर दक्षिण पूर्वी पठारी क्षेत्र। ऑप्शन नंबर क्या है? A is a correct answer. ठीक है, चलिए अगला, अगला जो है वो आपके सामने ये रहा। लीजिए अगला क्वेश्चन है, छप्पन का मैदान राजस्थान के निम्नलिखित में से किस भौगोलिक क्षेत्र में आता है? छप्पन का मैदान, आप कहेंगे सर छप्पन का जो मैदान है वो भाग है किसका? आप कहेंगे सर माही नदी का। माही नदी जो है वो किस में आती है? आप कहेंगे सर पूर्वी मैदानी क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? हाँ, A is a correct answer. ठीक है, चलिए अगला, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, लीजिए पूछा जा रहा है राजस्थान में मरुस्थलीय मृदा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा ऐसा कथन है जो कि सही नहीं है? उर्वरता की कमी और लवणता अधिक होती है। आप कहेंगे सर बिल्कुल मरुस्थलीय जो मृदा है वहां पर लवणता आपको अधिक दिखेगी, उर्वरता कमी है। ठीक है, ये पानी को अत्यधिक मात्रा में सोख या धारण कर सकती है, पवनों द्वारा स्थानांतरित होती है। ये मृदा पश्चिमी राजस्थान में पाई जाती है। देखिए मरुस्थलीय मृदा की बात हो रही है, पहला क्या था कि लवणता अधिक होती है और उर्वरता की कमी। आप कहेंगे सर ये तो सही है, लेकिन प्रश्न पूछ रहा है सही नहीं है। मृदा पवनों के द्वारा स्थानांतरित होती है, बिल्कुल मृदा अपरदन, ये भी सही है। ये मृदा पश्चिमी राजस्थान में पाई जाती है, ये भी सही। बी जो है वो आपके गलत है कि ये पानी को अत्यधिक मात्रा में सोख या धारण कर सकती है, ये जो है ये गलत है। ये लो, ये आया आपके सामने राजस्थान कल्चर का। पूछा जा रहा है शेखावटी और कुचामन के किस लोक नृत्य में ढोल और ड्रम वाद्य यंत्रों का प्रयोग किया जाता है? ढोल और ड्रम जो वाद्य यंत्र है इसको छोड़िए, आपको पूछ क्या रहा है? शेखावटी पूछ रहा है। अग्नि नृत्य, घुड़ला, डांडिया या कच्छी घोड़ी। आप कहेंगे सर शेखावटी के अंदर जो है वो हो जाएगा आपके कौन सा? कच्छी घोड़ी नृत्य। याद रखिएगा राजस्थान में सबसे तेज गति से किया जाने वाला नृत्य है और ये विवाह के अवसर पर किया जाता है। याद रखना, ये इस बार के क्वेश्चन जो है वो पिछली बार सीईटी में देखने को मिले थे। ठीक है, अगला, अगला जो है वो है आपके सामने, लीजिए क्या पूछा जा रहा है देखिए। यहां पर नीचे दो कथन दिए गए हैं। कथन फर्स्ट है कि राजस्थान में पाबूजी की ऊंटों के देवता के रूप में पूजा की जाती है। आप कहेंगे सर कोई दिक्कत नहीं है, कथन फर्स्ट सही है। मारवाड़ में सर्वप्रथम ऊंट लाने का जो श्रेय है वो पाबूजी को है, आप सब जानते हैं, ये भी सही है। इसका मतलब कथन फर्स्ट और कथन सेकंड दोनों ही सही हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी। ठीक है, अगला, अगला है ये लीजिए भाई, अगला क्वेश्चन आया है, रियासतों के शासकों ने अपनी वीरता, अपनी विजय आदि के वृत्तांतों को इतिहासकार द्वारा लिखाए गए अभिलेखों में संजो कर रखा है। इन वृत्तांतों को क्या कहा गया है? दाववेत, वात, ख्यात या वचनिका। तो आप कहेंगे सर इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, ख्यात। ठीक है, ख्यात के अंदर लीजिए अगला, अगला लीजिए, ये लीजिए भाई, फिर क्वेश्चन आया है पाबूजी से। पाबूजी के फड़ गाते समय, ठीक तो फाड़ नहीं भैया, फड़, फड़ गाते समय जिस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है वह कौन सा है? तो पाबूजी की फड़ का वाचन करते कौन है? नायक जाति के भोपे। और कौन सा? तो आप कहेंगे सर रावण हत्ता। याद रखिएगा देवनारायण जी की फड़ का वाचन करते समय जिस वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं वो जंतर है। ठीक है, अगला, अगला देखिए, अगला है आपके सामने, रिको ने एक जापानी छत्र खाली जगह औद्योगिक पार्क में स्थापित किया है। रिको द्वारा जोधपुर है, धौलपुर है, माउंट आबू है या फिर निमराना है, बताइए। रिको द्वारा एक जापानी छतर खाली जगह औद्योगिक पार्क में स्थापित किया है। अब यहां पर ऑप्शन देखेंगे तो आपको ऑप्शन नंबर डी है वो करेक्ट आंसर है, कौन सा? निमराना। ठीक है, चलिए अगला लीजिए, ये रहा आपके सामने। पहली शिफ्ट के अंदर क्वेश्चन पूछने का तरीका दूसरा था, यहां पर तरीका दूसरा है कि राजस्थान में प्रतिवर्ष 14 जनवरी मकर संक्रांति मनाई जाती है। पतंग उत्सव जो है वो कहां का प्रसिद्ध है? ये पहले शिफ्ट में था जयपुर, और यहां पूछा जा रहा है कि 14 जनवरी मकर संक्रांति कहां मनावा, तो पतंग उड़ावा, ऑप्शन नंबर सी पतंग उत्सव। राजस्थान के प्रथम गवर्नर कौन? गवर्नर राज्यपाल। और राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन? आप कहेंगे sir Gurmukh Nihal Singh. Option number क्या है? C is a correct answer. अगला अगला है, एक सितंबर 2024 तक राजस्थान में कुल कितनी महिला मुख्यमंत्री बनी? यहां पर कितनी बार नहीं पूछा है, कितनी महिला पूछा है, और आप सब जानते हैं एकमात्र महिला जो राजस्थान की सीएम बनी है वो है आपके वसुंधरा राजे सिंधिया। ठीक है, कितनी बार नहीं पूछा है, कितनी महिला बनी इतनी ही पूछा केवल। चलिए अगला लीजिए, निम्नलिखित में से किसे दिसंबर 2023 में राजस्थान के उप मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त किया? आपको पता है उप मुख्यमंत्री वर्तमान के अंदर राजस्थान में दो हैं, एक महिला है दिया कुमारी और एक है आपके प्रेमचंद बैरवा। तो ऑप्शन नंबर क्या है? बी। वर्तमान सरकार के जो है पहली शिफ्ट के अंदर भजनलाल जी थे, इस शिफ्ट के अंदर प्रेम जी है। अगला, और सीटी के अंदर भी देखेंगे तो आपको इस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिले थे। अगला है, लीजिए, राजस्थान में उगने वाली रबी फसल का चयन कीजिए। रबी की फसल कौन सी है? चलिए, हाँ, तो ये इस प्रकार का क्वेश्चन पहले शिफ्ट पे भी था। ठीक है, राजस्थान में, हाँ, कौन सा हो जाएगा? मक्का, चावल, जौ, बाजरा, देख लीजिए ऑप्शन के अंदर। ठीक है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। अगला है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा आप देखिएगा, पूछा जा रहा है किस चरण में अलवर, धौलपुर, भरतपुर, करौली का सॉरी, किस चरण में अलवर, धौलपुर, भरतपुर, करौली, अलवर, धौलपुर, भरतपुर और करौली का वृहत राजस्थान में विलय हुआ है? वृहत राजस्थान में विलय हुआ है, गठन कब हुआ ये नहीं पूछ रहा है, विलय हुआ है आप कहेंगे सर पांचवें चरण में, 15 मई 1949, याद रखिएगा। अगला, अगला है आपके सामने लीजिए, किशनगढ़ चित्रकला शैली को उसके चरमोत्कर्ष पर ले जाने का श्रेय निम्न में से किसे दिया जाता है? तो आप सब जानते हैं, ऑप्शन देख लीजिए, उदय सिंह, मूलचंद, निहालचंद, चंदन सिंह। तो किशनगढ़ जो चित्रकला शैली है इसको प्रसिद्धि मिली है बनी ठणी से, और बनी ठणी बनाने वाले निहालचंद। ऑप्शन नंबर क्या है? B is a correct answer. ठीक है, अगला, अगला है आपके सामने लीजिए, आएगी थंग बातारी फुलवारी। बातारी फुलवारी किसके द्वारा लिखी गई है? विजयदान देथा, लक्ष्मी कुमारी, श्रीलाल या मालचंद तिवारी? तो आप कहेंगे सर विजयदान देथा। विजयदान देथा अगले शिफ्ट में हो सकता है पूछे, बीजी के नाम से जाने जाते हैं, राजस्थान के शेक्सपियर हैं ये, याद रखिएगा विजयदान देथा। भीलों द्वारा किस नृत्य का प्रदर्शन किया जाता है? मेवाड़ में भीलों द्वारा, देखिए भवाई नृत्य भवाई जाति, घूमर नृत्य, कालबेलिया, घंवरी। तो आप कहेंगे सर घंवरी नृत्य जो है वो मेवाड़ में भीलों द्वारा किया जाता है। ठीक है, अगला है, लीजिए अगला है आपके सामने प्रसिद्ध लोकनाट्य तमाशा राजस्थान के किस स्थान का? तमाशा जो लोकनाट्य है वो कौन से स्थान का है? तो आप कहेंगे सर तमाशा है आपके जयपुर। ठीक है, मूल रूप से महाराष्ट्र का है, आप जानते ही हैं। ठीक है, अगला, अगला है आपके सामने, लीजिए ये रहा, पूछा जा रहा है अगला, राजस्थान में जमई बांध कहां स्थित है? राजस्थान में जमई बांध जो है वो कहां स्थित है? तो आप कहेंगे सर जमई बांध जो है वो आपके पाली के अंदर है। जमई बांध कहां है? पाली में। अगला, अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के निम्न में से किस जिले की जनसंख्या सर्वाधिक है? अब सर्वाधिक जनसंख्या जानते ही हैं, राजधानी जयपुर। ठीक है, और पहले वाले शिफ्ट के अंदर था सबसे कम। तो जनसंख्या से क्वेश्चन आए हैं बट इजी वाले क्वेश्चन आए हैं, ज्यादा इतने हार्ड वाले। अगला है निम्नलिखित में से किस वर्ष में राजस्थान राज्य सड़क परिवहन निगम आरएसआरटीसी की स्थापना हुई है? आरएसआरटीसी की स्थापना आपके 1964, ऑप्शन नंबर क्या है? बी। अगला, अगला है आपके सामने, लीजिए अगला है राजस्थान में बिसलपुर परियोजना निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में स्थित है? बिसलपुर परियोजना, बिसलपुर परियोजना जैसलमेर, उदयपुर, बीकानेर, टोंक। पता चल गया, ऑप्शन से ही पता चल गया कि यहां पर जो है वो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, D is a correct answer, Tonk हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, इसी प्रकार का कोई और भी क्वेश्चन था पहले शिफ्ट में कि कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान राज्य से होकर, यहां पूछा जा रहा है गुजरता है, वहां पर पूछा था कि कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं गुजरता है, तो यहां पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सर एन एच ग्यारह, ऑप्शन नंबर सी। अगला, अगला है, अगला क्या है? अगला है निम्नलिखित में से कौन सा कारक है जो राजस्थान की जलवायु को निर्धारित नहीं करता है? कौन सा ऐसा कारक है जो जलवायु को निर्धारित नहीं करता है? पवन की दिशा करेगा, समुद्र से दूरी करेगा, अक्षांश स्थिति करेगा, देशांतर का समय निर्धारण, देशांतर जो है वो समय निर्धारण के लिए है। ऑप्शन नंबर यहां पर क्या हो जाएगा, डी।
अगला, अगला है आपके सामने है, लीजिए, चूरू, झुंझुनू, हनुमानगढ़, सूरतगढ़ और गंगानगर क्षेत्रों में कौन सी बोली बोली जाती है? मेवाती, वागड़ी, मालवी, शेखावटी। मेवाती आप कहेंगे मेवात क्षेत्र है, वागड़ी बोली आप कहेंगे सर दक्षिण में है, मालवी दक्षिण पूर्वी है, बची शेखावटी। ऑप्शन नंबर क्या है? डी। डी जो है वो क्या हो जाएगा आपके सामने करेक्ट आंसर। ठीक है, चलिए अगला, अगला है आपके सामने, लीजिए ये रहा। राजस्थान में किस त्योहार से पहले श्राद्ध पक्ष में सांझी बनाई जाती है? यानी कौन से त्योहार से पहले सांझी? दीपावली, पोंगल, दशहरा या होली? तो आप कहेंगे सर दशहरा, दशहरा से पहले। ये देखिए किस त्योहार से पहले श्राद्ध पक्ष में सांझी, दशहरा। अगला ये आ गया आपके सामने, सेम डिटो क्वेश्चन था सीईटी के पेपर में, इसलिए कहते हैं पुराने पेपर एक बार आप जरूर सोल्व करें, कोई सा भी एग्जाम दे राजस्थान में। कच्छी घोड़ी नृत्य किस अवसर से संबंधित है? होली है, नवरात्रा है, तीज है या विवाह है? तो अभी हमने कहा था कि ऐसा क्वेश्चन विवाह से संबंधित। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है राजस्थान की महिलाएँ किस अवसर पर लहरिया भांत की ओढ़नी पहनती है? लहरिया भांत की ओढ़नी, हाँ, दीपावली, शिशु के जन्म पर, होली पर या तीज पर। अब लहरिया देख लीजिए, लहरिया भांत की ओढ़नी पहनती है, किस अवसर पर है बता दीजिए फटाफट, कौन सा अवसर हो जाएगा? तो आप कहेंगे सर लहरिया भांत की ओढ़नी तीज, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी। अगला, राजस्थान खनिज उत्पादन 2023-24 के अनुसार देश भर में राजस्थान खाली जगह खनिज का मुख्य उत्पादक है। इनमें से कौन सा है जिसका राजस्थान मुख्य उत्पादक है यहां पर? तो यहां पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी इज करेक्ट आंसर, सीसा और जस्ता। अगला, अगला है राजस्थान का भीलवाड़ा शहर खाली जगह के लिए जाना जाता है। ये वस्त्र नगरी है, टेक्सटाइल सिटी है ये, तो हो गया ऑप्शन नंबर ए।
अगला, अगला है राजस्थान के उस लोक नृत्य का चयन कीजिए जो मनोरंजन और सामाजिक मुद्दों को उठाने के लिए प्रसिद्ध है। कुचिपुड़ी हमारे राजस्थान का था ही नहीं, छोड़ो। गरबा गुजरात का है, गिद्दा भी नहीं है, तो ऑप्शन एक ही है जो राजस्थान का है, कठपुतली। ऑप्शन नंबर क्या है? सी इज करेक्ट आंसर. साझा करता है। लीजिए, कौन सा ऐसा जिला है जो पाकिस्तान के साथ, जब से नए जिले बने तब से ये था सर पूछेंगे पूछेंगे पूछें, हाँ तो पूछेंगे तो पूछ भी लिया, लेकिन घबराने की आवश्यकता है नहीं, क्योंकि ऑप्शन में चूरू, भीलवाड़ा, बीकानेर और पाली दे रखा है भाई। पूछ भी रहा है, सीमा साझा करता है बीकानेर। ऑप्शन नंबर क्या है? सी। अगला आएगा, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र राजस्थान के सबसे दक्षिणी भाग में, सबसे दक्षिणी भाग में स्थित है? अजमेर, राजसमंद, चूरू, बांसवाड़ा। सबसे दक्षिण में कौन सा है? आप कहेंगे sir option number D Banswara ही है सबसे दक्षिण। एक तरफ गहने हैं, एक तरफ पहनने का अंग है। टूसी कट पहरे तो आप कहो सर टूसी पहरे गला में। बोरला कहां पर है? तो आप कहेंगे सर सिर। दामना कहां पहनते हैं? तो हाथ की अंगुली। और झाले कटे है कान में। ठीक है, लीजिए अगला, अगला है मानना एक पारंपरिक लोक कला है, गोवा की, महाराष्ट्र की, राजस्थान की या केरल। मानना उनमें जैसे ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर जो कच्चा आंगन होता है उस पर जो रंगोली बनाई जाती है वह मांडना है, राजस्थान। ऑप्शन नंबर क्या है? सी। लीजिए अगला, अगला है ये लो, पूछा जा रहा है नौ मंजिला ऐतिहासिक विजय स्तंभ किससे बना है? केवल काला पत्थर है, केवल लाल पत्थर है, लाल बालू पत्थर और सफेद संगमरमर है, लाल संगमरमर और सफेद बालू पत्थर है। तो वैसे आप फोटो अक्सर देखते होंगे, काला पत्थर तो है नहीं, लाल पत्थर, केवल लाल पत्थर नहीं है ना, और केवल काले भी नहीं, तो लाल बालू पत्थर और सफेद संगमरमर। ठीक है, अगला, गणगौर के त्योहार का आयोजन किस माह में होता है? गणगौर जो पर्व है वो किस माह में? बैसाख, श्रावण, फाल्गुन या चैत? तो थांठा ही चैत्र शुक्ल तृतीया, गणगौर। ऑप्शन नंबर है डी।
अगला है, लीजिए, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में राजस्थान की तालाब शाही झील स्थित है? तालाब शाही झील आप कहेंगे धौलपुर में। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इज करेक्ट आंसर. लीजिए अगला, अगला है चंबल घाटी परियोजना निम्नलिखित में से किन राज्यों का संयुक्त उद्यम है? चंबल नदी घाटी परियोजना पूछ रहा है, आप कहेंगे सर राजस्थान और एमपी। राजस्थान पहली शिफ्ट में भी आया। देखो जितनी भी शिफ्टें हो रही है ना, ये सारे क्वेश्चन आप देख के जाएं, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। यहां पर कौन सा राजस्थान में है तो केवलादेव भरतपुर के अंदर, ठीक है। अगला, हाँ ये क्वेश्चन आया नहीं था, आखिर आ ही गया। चलो सीटी में सेम था, यहां पर भी सेम है। 1800 ईस्वी में आज के राजस्थान को राजपूताना कहने वाले प्रथम व्यक्ति थे, तो आप कहेंगे जॉर्ज थॉमस। ऑप्शन नंबर क्या है? सी। अगला, अगला है आपके सामने, ये लो लीजिए, आ गया जी। यही आज सुबह वाले शिफ्ट में नहीं आया, लेकिन दिन एंड होते होते आखिर बिजोलिया आ ही गया। साधु सीताराम दास ने किस आंदोलन, आप कहेंगे सर साधु सीताराम दास की जन्मस्थली भी बिजोलिया ही है, याद रखिएगा, ठीक है। तो बिजोलिया किसान आंदोलन के जनक यही है। राजस्थान में किसान आंदोलन के जनक विजय सिंह पथिक है। पश्चिमी राजस्थान में, पश्चिमी राजस्थान में ग्रीष्म ऋतु में गर्म शुष्क और धूल भरी हवाएं, और आप पहली शिफ्ट में भी चाली है, सेकंड शिफ्ट में और आएगी। गर्म शुष्क और धूल भरी, अब हाथ बढ़ती की है रंग। ऑप्शन नंबर है ए इज करेक्ट आंसर, लू, ठीक है। अगला, राजस्थान में निम्न में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र से संबंधित नहीं है? क्या कह रहा है, कौन सी ऐसी नदी है जो कि आपके बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र से? बनास, आप कहेंगे सर बनास, बाणगंगा, चंबल और लूणी। अक्सर ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन करना पड़ता है, और यहां पर जो बाणगंगा नदी है हमें इसे ना चाहते हुए भी किस में रखना पड़ेगा? बंगाल की खाड़ी में, क्योंकि यहां लूणी दे रखा है। लूणी स्पष्ट रूप से कच्छ के रण में गिरती है और ये अरब सागर का भाग है। पूछ तो यही रहा है ना कि बंगाल की खाड़ी का नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला, अगला देखिए।